दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल पे जो प्ले स्टोर है उसे यूज़ नहीं कर पा रहे और आपके मोबाइल में जो प्ले स्टोर है वो अपडेट नहीं है और आप चाहते हैं आपके मोबाइल में जो प्ले स्टोर है उसको मैनुअली अपडेट करना, तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने मोबाइल पे बहुत आसान तरीके से अपना जो प्ले स्टोर है उसको अपडेट कैसे कर सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना और चैनल पर अगर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
दोस्तों, प्ले स्टोर को अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपके मोबाइल में जो सेटिंग्स है वहाँ पे आपको जाना होगा और यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा एप्लीकेशन। किसी किसी के मोबाइल में ऐप्स होता है तो मैं यहाँ पे ऐप्स है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से आपको सर्च कर लेना है आपका प्ले स्टोर कहाँ पे है। तो यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर ये रहा। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज और केस फाइल का डाटा मिलेगा, यहाँ पे जाना है। सिंपल सा यहाँ से क्लियर स्टोरेज को उड़ा देना है। यहाँ पे आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा। सिंपल सा आपको इसके बाद बैक आना है और इसके बाद आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। इसके बाद आपके सामने प्ले स्टोर का ऐसा खुल जाएगा और बिल्कुल दाएं तरफ ऊपर देखेंगे तो आपका प्रोफाइल फ़ोटो होगा, उस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपल सा नीचे सेटिंग्स पे चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा अबाउट, इस अबाउट में टच करना है और थोड़ा सा नीचे आपको आना है और यहाँ पे आपको अपडेट प्ले स्टोर का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। मेरा प्ले स्टोर ऑलरेडी अपडेट है इसलिए गॉट it दिखा रहा है। अगर आपका अपडेट नहीं है तो यहाँ पे ओके दिखेगा, आप सिंपल से यहाँ पे जो भी दिखे ओके कर दीजिए। इसके बाद आपका जो प्ले स्टोर है वो बैकग्राउंड में अपडेट होना शुरू कर देगा और उसके बाद आप प्ले स्टोर को ईजिली यूज़ कर पाओगे।